हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल Shara's Tutorial पे बहुत बहुत स्वागत है। आज से मैं क्लास नाइन का हिंदी स्टार्ट कर रही हूँ। होप कि आपको मतलब मेरा नाइन का क्लासेस भी बहुत अच्छा लगे। और आप सभी से मेरा ये रिक्वेस्ट है कि जो लोग क्लास नाइन में हैं, जो भी आपके रिलेटिव्स हो, फ्रेंड सर्कल में हो, या भाई हो, बहन हो, जो भी है, उनसे मेरा ये वीडियो शेयर करें ताकि उनको भी हेल्प हो। क्योंकि अभी स्कूल बंद है तो मैंने सोचा अब न्यू <clears throat> session में क्लास नाइन के लिए भी स्टार्ट करती हूँ ताकि उनको भी मैं हेल्प कर सकूँ। ठीक है, तो प्लीज़ जो भी आपके फ्रेंड सर्कल में है, जो भी आपके कांटेक्ट में है, आप उनसे मेरा ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। ठीक है, और क्लास नाइन वालों से मैं यही कहना चाहूँगी कि मेरा ये वीडियो देखें, आपको पसंद आए तो please like share and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। और एक बात मैं आपको पहले ही बोल देती हूँ कि मेरे वीडियो की क्वालिटी आपको हो सकती है कि पसंद ना आए, बट आप बुक को सामने रखो और लाइन टू लाइन देखते जाओ, मेरा वॉइस सुनो, बस आपको उतना ही में समझ आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। मैं आज सेकेंड लेसन स्टार्ट कर रही हूँ जो कि है भजन। ठीक है, भजन की कवित्री कौन है, मतलब उसकी लेखिका कौन है, मीराबाई है। ठीक है, तो मीराबाई के बारे में आ, मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी, वो आप बुक से रीड कर लेना। ठीक है, तो मैं बेसिकली आपको लेसन समझाती हूँ। तो पहला लाइन क्या है देखते हैं। हरि थे हरिया जनरो भीड़, द्रौपदी री लाज राख्या थे बड़ाया चीर, भगत कारण रूप नरहरि धरिया आप शरीर, बुरता गजराज राख्या कटिया कुंजर भीर, दासी मीरा लाल गिरधर हरा महारी पीर। मतलब कि यहाँ पे मीराबाई ने अपने आराध्य श्री कृष्ण की भक्त वत्सलता का वर्णन किया है। मतलब कि भक्त वत्सलता मतलब कि श्री कृष्ण अपने भक्तों से कितना प्रेम करते हैं उसके बारे में बताया है। ठीक है, तो यहाँ पे मीराबाई बताते हैं कि जो उनके भगवान है, उनके आराध्य है, उन्होंने क्या किया था, हरि थे हरिया जनरो भीड़, मतलब हरि थे, हरि कौन थे, श्री कृष्ण। उन्होंने क्या किया था, हरिया, हरिया मतलब हरना, किसी का दुख पीड़ा, जन, जन मतलब जो <clears throat> जन है, ठीक है, जो लोग है, रो भीड़, भीड़ मतलब उनका मतलब पीर जो होता है, उनकी जो वेदना होती है, उनका जो दुख होता है, उसको हरा था। ठीक है, तो किस तरीके से उन्होंने अपने भक्तों का कष्ट हरा था, मीराबाई आगे बताती है कि उन्होंने क्या किया था। द्रौपदी री लाज राख्या थे बड़ाया चीर, मतलब द्रौपदी की लाज। महाभारत तो लास्ट लॉकडाउन में सबने ही देखा होगा, आई I think, ठीक है, क्योंकि पूरा साल हमने महाभारत देखा तो उसमें आपने देखा ही होगा कि किस प्रकार श्री कृष्ण ने मतलब द्रौपदी की लाज बचाई थी। कैसे बचाई थी कि जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तब श्री कृष्ण ने जो उनका वस्त्र था, चीर मतलब क्या होता है वस्त्र, वस्त्र को इतना बढ़ाया कि दुशासन उसे खोल नहीं पाया। ठीक है, आगे देखो, भगत कारण रूप नरहरि धरिया आप शरीर। ठीक है, तो श्री कृष्ण श्री कृष्ण ने क्या किया था कि अपने भक्त के कारण अपने भक्त के कारण नरहरि का, नरसिम्हा का रूप धारण किया था। और वो भक्त आपको पता ही होगा कौन है, वो भक्त थे प्रहलाद। ठीक है, ठीक है, उनको बचाने के लिए श्री कृष्ण ने क्या किया था, श्री कृष्ण मतलब श्री हरि ने क्या किया था, नरहरि का रूप, नरसिम्हा का रूप धारण किया था। आगे देखो क्या कह रही है मीराबाई, आगे कहती है बुरता गजराज राख्या कटिया कुंजर भीड़। ठीक है, तो वो कहते हैं बुरता गजराज राख्या मतलब डूबते हुए गजराज को, गजराज की प्राण रक्षा उन्होंने की थी। और हाथियों पर आए संकट को क्या क्या था, कटिया कुंजर भीड़। कटिया कुंजर भीड़ मतलब कुंजर मतलब क्या होता है, हाथी होता है, भीड़ मतलब उनके ऊपर जो संकट आया, कटिया मतलब हटाना। ठीक है, तो मतलब हाथियों के ऊपर जो संकट आया था उसे दूर किया था। किस तरीके से, डूबते हुए गजराज को बचा करके। ठीक है, तो फिर आगे मीरा जी कहती है कि दासी मीरा लाल गिरधर हरा महारी पीर। ठीक है, तो आगे मीराबाई कहती है इसलिए मुझ पर भी कृपा कीजिए और मेरी पीड़ा को दूर कीजिए। ठीक है, तो ये हमारा पहला पद था। दूसरा पद में देखते हैं क्या लिखा हुआ है। मीराबाई कहती है पग बांध घुंघरिया नाच री, लोग कहिया मीरा बावरी, सासू कहिया कुल नाशी री, बिखरो प्यालो राजा भेजिया, पीवा मीरा हासिरी। ठीक है, तन मन वाड़िया पड़ी चरिनामा, दर्शन अमृत प्यास्या री। ठीक है, मीरा के प्रभु गिरधर नागर थारी सरना आस्या री। मतलब कि दूसरे पद में मीराबाई ने क्या कहा है, दूसरे पद में मीराबाई कहती है वो अपने आराध्य के प्रति उन्होंने क्या किया है, पूरा संपूर्ण उन्होंने अपनी मतलब अपने आराध्य प्रभु श्री कृष्ण के प्रति अपना समर्पण उन्होंने पूरी तरीके से समर्पित कर दिया। मतलब पूर्ण रूप से वो समर्पित हो गई अपने आराध्य के प्रति, अपने श्री कृष्ण के प्रति। तो वो भगवान के आ, मतलब भगवान को अपना सर्वस्व समर्पण का भाव प्रकट करते हुए कहती है कि मीराबाई क्या करने लगी कि वो कहती है कि वे मैं अपने पैरों में घुंघरू बांध कर नाचती गाती, पग बांध घुंघरिया नाचरी। मीराबाई कहती है कि मैं अपने आराध्य के लिए इतनी बावरी हो गई कि अपने पैरों में घुंघरू बांध करके सिर्फ उनके भजन गाती नाचती। ठीक है, तो इससे लोग उनको क्या कहने लगे <coughs> सॉरी इससे लोग उन्हें क्या कहने लगे, लोग उनको बावरी मतलब पागल कहने लगे, पगली कहने लगे। उसकी सासू उसे क्या कहने लगी, कुलनाशी कहने लगी। ठीक है, और फिर क्या हुआ, उसके जो ससुर जी थे महा महाराजा राणा सांगा, ठीक है, उन्होंने क्या किया था, मीरा को मारने के लिए विष का प्याला भेजा था। देखो, बिखरो प्यालो राजा भेजिया, पीवा मीरा हासिरी। और मीराबाई ने क्या किया था, उसे हंसकर पी लिया था, बट फिर भी उनको कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो उनके प्राण रक्षक कौन थे, श्री कृष्ण थे, जो उनकी रक्षा करते थे। ठीक है, तो आगे मीराबाई कहती है कि वे अपना तन मन, देखो तन मन वारिया परिचरिनामा दर्शन अमृत प्यासा री। ठीक है, तो मीराबाई कहती है वे अपना तन मन सब कुछ श्री कृष्ण के चरणों में अर्पित कर उनके शरण में जाने के लिए एकदम तैयार है, उद्धत है। ठीक है, एकदम व्याकुल है। ठीक है, मीरा के प्रभु गिरधर नागर थारी शरण आसियारी। ठीक है, तो कहती है कि मैं अपना सब कुछ <clears throat> आपको समर्पित करके आपके शरण में आई हूँ, अब आप ही मेरी मतलब मुझे सद्गति दे, मुझे मेरा आ, मतलब इस जीवन से आ, जो भी उनका मतलब वो भाव था, जो मतलब उसकी भक्ति भावना थी कि, कि उनको अपने शरण में वो ले ले। ठीक है, तो ये हमारा पहला और दूसरा पद था। ठीक है, I hope कि आपको समझ में आया हो। अगर समझ में नहीं भी आया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगी और जितना हो सकेगा मैं आप लोगों की हेल्प करूँगी। बट क्लास नाइन वालों, आप लोगों से भी मेरा रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और जितना हो सके शेयर करो, क्योंकि अभी स्कूल बंद है तो जितना हो सके मैं सबकी हेल्प करना चाहती हूँ। ठीक है, तो तब तक के लिए बाय, टेक केयर, घर पे रहिए, सेफ रहिए। ठीक है।